नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study quiz with Nirmala YouTube channel पर स्वागत है। आज मैं इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यानी कि RBSE की टेंथ क्लास से निर्मित पूरे 40 से 42 प्रश्न लेकर आई हूँ, जो कि बहुत ही अति महत्वपूर्ण है, या कह सकते हैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और ये रीट के साथ साथ राजस्थान की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं आज के कौन से प्रश्न हैं, उन्हें आप ज़रूर करिए और कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें कि आपके कितने सही हुए हैं। ओके, तो आज का पहला प्रश्न देखिए। पहला प्रश्न है पार्ट छः से है, राजस्थान में देश के कुल पशुधन का कितना प्रतिशत पाया जाता है? चार प्रतिशत, सात प्रतिशत, छः प्रतिशत या फिर आठ प्रतिशत। तो कितना पाया गया है या पाया जाता है पशुधन का? तो राजस्थान में पाया जाता है सात प्रतिशत। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ख, सात प्रतिशत। अगला प्रश्न देखिए, राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में पशुधन का योगदान कितना प्रतिशत है? किसमें? सकल घरेलू उत्पाद में राजस्थान का पशुधन में कितना योगदान है? दस परसेंट, बीस परसेंट, तेरह परसेंट या फिर पंद्रह परसेंट। तो कितना परसेंट है? वैसे एग्जैक्टली तो नौ परसेंट है, लेकिन यहाँ पर नौ परसेंट नहीं दिया गया है, तो इसका आंसर माना जाएगा क, दस परसेंट। क्या हो गया इसका आंसर? दस परसेंट। ओके, यानी कि देश में पशुधन का प्रतिशत है कितना? सात, लेकिन सकल घरेलू उत्पाद में कितना है? दस प्रतिशत है। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान में भारत का, राजस्थान में भारत का कितना प्रतिशत ऊन उत्पादन होता है? ऊन उत्पादन होता है तो उसका प्रतिशत पूछा गया है, कितना प्रतिशत? चालीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत या फिर चौदह पॉइंट पाँच प्रतिशत। तो राजस्थान में भारत का जो टोटल ऊन उत्पादित होता है वो होता है चालीस प्रतिशत। तो आंसर क्या हो जाएगा? क, चालीस प्रतिशत। अगला देखिए, थार पारकर गाय कहाँ पर पाई जाती है? नागौर में, बाड़मेर में, जोधपुर में और उदयपुर में। तो जो थार पारकर गाय है वो पाई जाती है कहाँ पर पाई जाती है? वो पाई जाती है बाड़मेर में। तो आंसर हो जाएगा ख, बाड़मेर। अगला प्रश्न देखिए, राज्य के कितने लाख परिवार कृषि कार्यों में संलग्न हैं? यानी कि राजस्थान के कितने लाख परिवार है जो कि कृषि कार्यों में लगे हुए हैं? दो लाख परिवार, चार लाख परिवार, पाँच लाख परिवार या फिर सात लाख परिवार। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? लगभग दो लाख परिवार किसमें जुड़े हुए हैं? कृषि कार्यों में जुड़े हुए हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा क, दो लाख परिवार। ओके, अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर छः, राजस्थान में कितने पशु मेले लगते हैं? यानी राजस्थान में लगने वाले मेलों की, कौन से मेलों की, पशु मेलों की संख्या कितनी है वो पूछना चाहता है। तो कितनी संख्या है? तीस, पचास, नब्बे या एक सौ दस। तो राजस्थान में कुल जो पशु मेले लगते हैं वो लगभग लगते हैं पचास। तो आंसर क्या हो जाएगा? ख, पचास। अगला प्रश्न देखिए सात, राजस्थान में उन्नीस सौ इक्यावन में कितने पशु चिकित्सालय थे? कब? उन्नीस सौ इक्यावन की पूछी थी कि उस समय कितने पशु चिकित्सालय थे? एक सौ उनतीस, एक सौ सैंतालीस, एक सौ इकतालीस या एक सौ अड़तालीस। तो कितना आंसर हो जाएगा इसका? इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यावन में लगभग एक सौ सैंतालीस पशु चिकित्सालय थे, यानी इसका आंसर ख और ग दोनों ही राइट है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर आठ, दो हज़ार छह के अंत तक जिला दुग्ध संघों की कितनी संख्या थी? यानी दो हज़ार छह के अंत तक जिला दुग्ध संघों की कितनी संख्या थी? सत्रह, सोलह, तेरह या फिर चौदह। तो कितनी संख्या थी? तो उनकी संख्या थी सोलह। आंसर हो जाएगा ख। ओके, आज वैसे मैं पार्ट छः से लेकर दस तक, दस तक के प्रश्न लेकर आई हूँ, जो कि अभ्यास प्रश्न है। इससे पहले मैं एक से पाँच पार्ट यानी टेंथ क्लास की जो बुक है राजस्थान अध्ययन की, उसकी वीडियो अपलोड कर चुकी। पहले आप वो देखिए, उसके बाद इसे देखिए तो ज़्यादा समझ में आएगा। ओके, ये पार्ट छः था। अब देखते हैं पार्ट सात का पहला प्रश्न। राजस्थान में कितने प्रतिशत लोगों के रोजगार का आधार पंजीकृत लघु उद्योग है? प्रश्न है, राजस्थान में कितने प्रतिशत लोगों के रोजगार का आधार पंजीकृत लघु उद्योग है? नौ पॉइंट पाँच लाख, आठ पॉइंट पाँच लाख, दस लाख या फिर सात लाख। तो कितना हो जाएगा, कितना प्रतिशत आंसर है इसका? इसका आंसर हो जाएगा आठ पॉइंट पाँच लाख। आंसर हो जाएगा ख, आठ पॉइंट पाँच लाख। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर दो, राजस्थान में भारत की कुल पशु संख्या का कितना प्रतिशत पाया जाता है? राजस्थान में भारत की कुल पशु संख्या का कितना प्रतिशत पाया जाता है? पंद्रह प्रतिशत, बाईस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत या फिर सत्ताईस प्रतिशत। तो इसका आंसर हो जाएगा बाईस प्रतिशत, यानी कुल पशु संख्या का राजस्थान में पाए जाने वाला प्रतिशत है बाईस प्रतिशत। तो इसका आंसर हो जाएगा ख, बाईस प्रतिशत। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान में आठवीं पंचवर्षीय योजना में लघु एवं कुटीर उद्योगों का विकास व्यय था। राजस्थान में आठवीं पंचवर्षीय योजना में लघु एवं कुटीर उद्योग का विकास व्यय था, कितना था? एक पॉइंट नौ आठ करोड़ रुपए, सत्तर पॉइंट नौ सात करोड़ रुपए, सैंतालीस पॉइंट छः करोड़ रुपए या फिर तीन पॉइंट नौ पाँच करोड़ रुपए।
तो कितना था इसका टोटल था उस समय तीन पॉइंट नौ पाँच करोड़ रुपए, यानी कि तीन करोड़ पंचानवे लाख इसका टोटल अमाउंट था, यानी आंसर हो जाएगा घ। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर चार, 1955 से छियासठ में लघु उद्योगों की संख्या राजस्थान में कितनी थी? यानी कि 1955 से लेकर 66 तक जो लघु उद्योग थे उसमें राजस्थान में कितनी संख्या थी? कितनी थी? सत्ताईस सौ पचास, बावन सौ तीस, तीन तीन हज़ार दो सौ दस या सैंतालीस सौ। तो उस समय जो राजस्थान में संख्या थी वो थी सत्ताईस सौ पचास। आंसर हो जाएगा क, दो हज़ार सात सौ पचास उस समय राजस्थान में संख्या थी। अगला प्रश्न देखिए, उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे यानी कि 1993 से 94 में लघु उद्योगों का उत्पादन कितना करोड़ था? 200 करोड़, 250 करोड़, 210 करोड़ या 150 करोड़। तो कितना हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा उस समय जो लागत थी या उत्पादन था वो था 150 करोड़, यानी आंसर हो जाएगा घ 150 करोड़। अगला प्रश्न देखिए, लघु उद्योगों में अनुमानित लघु उद्योगों में अनुमानित पूंजी वियोग, सॉरी विनियोग ये, लघु उद्योग में अनुमानित पूंजी विनियोग 2005-6 में कितना था? कितना था? चार हज़ार तीन सौ अड़सठ, पाँच हज़ार तीन सौ अड़सठ, छः हज़ार नौ सौ तीस या चार हज़ार पाँच सौ चालीस। तो उस समय कितना था? दो हज़ार पाँच छः की बात पूछी गई है तो उस समय था चार हज़ार तीन सौ अड़सठ करोड़। तो आंसर हो जाएगा क चार हज़ार तीन सौ अड़सठ करोड़। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर सात, डॉक्टर आबिद हुसैन समिति के अनुसार कितनी पूंजी वाले उद्योग लघु उद्योगों की श्रेणी में आते हैं? यानी जो डॉक्टर आबिद हुसैन समिति बनी थी उनके अनुसार जो पूंजी वाले यानी कितनी पूंजी वाले उद्योग लघु उद्योग की श्रेणी में आएंगे, उन्होंने माना है एक करोड़, दो करोड़, तीन करोड़ या फिर चार करोड़ करोड़। तो इसका आंसर हो जाएगा लगभग तीन करोड़ रुपए तक की जो पूंजी वाले उद्योग है वो लघु उद्योग की श्रेणी में आएंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा ग तीन करोड़। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान में कितने जिला उद्योग केंद्र हैं? चौंतीस, बत्तीस, अट्ठाईस, सत्ताईस। तो कितने जिला उद्योग केंद्र है? तो वो हो जाएंगे चौंतीस। आंसर हो जाएगा क चौंतीस। अगला देखिए, अगला प्रश्न है, पाठ आठ का पहला प्रश्न है, हमने अभी पाठ छः और सात देखा है। पाठ आठ का पहला प्रश्न देखिए, नरेगा योजना का प्रारंभ कब से हुआ? नरेगा योजना का प्रारंभ कब से हुआ? 2006 से, 2008 से, 2004 से या फिर 2005 से? तो जो नरेगा योजना का कह सकते हैं शुभारंभ या प्रारंभ हुआ था वो हुआ था 2005 में और महीना था सितंबर, यानी कि सितंबर 2005 में नरेगा की शुरुआत होती है। और ये कैसे होती है? तो ये देश के 200 जिलों में, यानी कि प्रारंभ तो होता है 2005 में, लेकिन देश के 200 जिलों में एक साथ, कितने 200 जिलों में एक साथ 2 फरवरी 2006 से प्रारंभ किया गया या प्रारंभ की गई थी ये योजना। ओके, यानी प्रारंभ 2005 में हुई थी, लेकिन अगर क्वेश्चन बनता है 200 जिलों के साथ कब हुई थी, तो वो हुई थी 2 फरवरी 2006। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान पंचायती राज अध्यादेश में परिवर्तन कब हुए? 2001 में, 2004 में, 2006 में या 2000 में? तो राजस्थान पंचायती राज अध्यादेश में जो परिवर्तन हुए थे वो हुए थे 2000 में। कब हुए थे? 2000, इसका आंसर है। और डेट भी याद रखो तो अच्छा है, डेट थी 7 जनवरी, यानी कि पंचायती राज अध्यादेश में जो परिवर्तन हुए वो हुए 7 जनवरी 2000 को। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर 3, पंचायत के कार्यकाल की समय सीमा कितने वर्ष तय की गई? पंचायत के कार्यकाल की समय सीमा कितने वर्ष तय की गई है? 2 वर्ष, 4 वर्ष, 5 वर्ष या 6 वर्ष? तो कितने वर्ष है पंचायत का जो कार्यकाल होता है वो होता है 5 वर्ष। आंसर हो जाएगा स। अगला प्रश्न देखिए, पंचायती राज्य व्यवस्था का मध्यवर्ती स्तर कौन सा है? ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, जिला परिषद या फिर कोई नहीं। पंचायती राज्य व्यवस्था का मध्यवर्ती स्तर कौन सा है? तो उसका आंसर हो जाएगा पंचायत पंचायत समिति, यानी ब पंचायत समिति। ओके, अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर 5, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना किस सन में प्रारंभ की गई? प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना किस सन में प्रारंभ की गई? 2001 में, 2000 में, 2003 में या फिर 2004? ये चार है, यानी 2001, 2000, 2003 या 2004। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जो प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना है वो चालू की गई थी या फिर प्रारंभ की गई थी, तो वो की गई थी 2000 में, यानी आंसर हो जाएगा ब 2000। इसकी डेट भी इम्पोर्टेंट है, कई बार एग्जाम में इसकी जो डेट है वो भी पूछी गई है, तो डेट हो जाएगी इसकी 25 दिसंबर, यानी कि प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना 25 दिसंबर 2000 को प्रारंभ की गई। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर 6, ग्राम सभा की न्यूनतम कितनी बैठकें एक वर्ष में होनी अनिवार्य है? यानी जो ग्राम सभा होता है उसकी कितनी बैठक एक वर्ष में होना कंपलसरी है? एक बैठक, एक बैठक, दो बैठक, चार बैठक या फिर आठ बैठक। तो ग्राम सभा की कम से कम एक वर्ष में दो बैठक होना कंपलसरी है। तो इसका आंसर हो जाएगा ब, दो बैठक। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर सात, पंचायती अधिनियम राजस्थान में कब लागू किया गया? जो पंचायती राज अधिनियम आया था वो राजस्थान में कब लागू किया गया? चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे, एक जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे, बारह फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे या फिर चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे। तो राजस्थान में जो पंचायती राज लाया गया था वो आया था चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे। तो आंसर हो जाएगा अ, चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे, और ये संपूर्ण राजस्थान में एक साथ लागू हुआ था। अगला प्रश्न प्रश्न देखिए, कितने वर्ष की आयु में, कितने वर्ष की आयु में व्यक्ति ग्राम सभा का सदस्य हो सकता है? अट्ठारह वर्ष, इक्कीस वर्ष, चौबीस वर्ष या तीस वर्ष। तो कितने वर्ष की आयु में ग्राम सभा का सदस्य हो सकता है? तो आंसर हो जाएगा अ, अट्ठारह वर्ष की आयु में व्यक्ति जो है ग्राम सभा का सदस्य हो सकता है। ओके, अगला प्रश्न देखिए, अट्ठारह वर्ष क्यों माना गया है? क्योंकि जो मतदान करने की उम्र है वो अट्ठारह वर्ष या अट्ठारह वर्ष से ऊपर मानी गई है, यानी कि वयस्क मताधिकार का जो अधिकार है वो अट्ठारह वर्ष के ऊपर ही है। ओके, अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है पाठ नौ का पहला प्रश्न है उन्नीस सौ इकसठ, पहला प्रश्न उन्नीस सौ इकसठ की जनसंख्या, सॉरी उन्नीस सौ इकसठ की जनगणना में भारत में साक्षर महिलाओं का प्रतिशत था। कौन सी पूछी गई है? उन्नीस सौ इकसठ की जनगणना पूछी गई है। उस समय महिलाओं का साक्षर जो प्रतिशत था वो कितना था? पंद्रह, बीस, चालीस या फिर साठ। तो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ इकसठ की जो जनगणना है उसमें महिलाओं का प्रतिशत है पंद्रह प्रतिशत। कितना था? पंद्रह प्रतिशत। आंसर हो जाएगा अ, पंद्रह प्रतिशत। अब ये देखा जाए कि पुरुषों का भी याद होना चाहिए, तो महिलाओं का अगर पंद्रह प्रतिशत था उस समय तो पुरुषों का कितना था? तो पुरुषों का था उस समय चालीस प्रतिशत। ओके, अगला प्रश्न देखिए, भारत के रेल मंत्रालय ने इस नाम से 21 महिला स्पेशल ट्रेनें चलाने का निर्णय लिया है। यानी कि 21 महिला स्पेशल ट्रेनें किस नाम से चलाई गई है? स्त्री शक्ति, मातृभूमि, भारतीय नारी या फिर झांसी की रानी। तो 21 जो महिला ट्रेनें चलाने का निर्णय लिया गया है वो नाम है मातृभूमि नाम से। आंसर हो जाएगा ब, मातृभूमि।
अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर तीन, वर्ष 2001 की जनगणना में राजस्थान की कुल जनसंख्या थी। 2001 की जनगणना में राजस्थान की जो टोटल जनसंख्या थी वो कितनी थी? 10 करोड़, 7 करोड़, 5 करोड़ पैंसठ लाख या 4 करोड़ 20 लाख। तो 2001 की जनगणना में राजस्थान की जो जनसंख्या थी वो थी 5 करोड़ पैंसठ लाख। कितनी थी? 5 करोड़ पैंसठ लाख। और अब जो वर्तमान है वो कितनी है? 6 करोड़ लगभग, है ना, 6 करोड़ पिचासी लाख के आसपास राजस्थान की कुल जनसंख्या है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर चार, यानी आपको 2001 की जनगण जनगणना में जो जनसंख्या थी वो भी याद होनी चाहिए और 2011 की भी याद होनी चाहिए। अगला प्रश्न है, राजस्थान राज्य महिला आयोग का गठन किस वर्ष किया गया? 2010, 2005, 2000 या 1999। तो जो राजस्थान महिला आयोग का गठन है वो किया गया था 1999। आंसर हो जाएगा द 1999। डेट भी याद रखो तो अच्छा है, डेट थी 15 मई, यानी 15 मई 1999 को राजस्थान राज्य महिला आयोग का गठन किया गया। अगला प्रश्न है पाँच, राजस्थान में वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में महिला विकास कार्यक्रम कितने जिलों में आरंभ किया गया? सात जिलों में, ग्यारह जिलों में, पंद्रह जिलों में या फिर बीस जिलों में? तो इसका आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? सात जिलों में। आंसर है सात जिलों में, यानी अ आंसर इसका सही है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर छः, पांच सूत्री महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम में सकल जन्म दर को कहाँ तक ले जाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? सत, सत्रह सत्रह प्रति हजार, इक्कीस प्रति हजार, पच्चीस प्रति हजार या फिर तीस प्रति हजार। तो इसका आंसर हो जाएगा इक्कीस प्रति हजार, इसका आंसर हो जाएगा, यानी कि आंसर हो जाएगा ब। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर सात, घरेलू, प्रश्न नंबर सात है, घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम 2005 पूरे देश में किस तिथि तिथि से प्रारंभ किया गया है? एक जनवरी 2005, 26 जनवरी 2005, 26 अक्टूबर 2006 या फिर 31 दिसंबर 2006। तो जो घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम 2005 है वो पूरे देश में लागू किया गया था 26 अक्टूबर 2006 को। आंसर हो जाएगा स 26 अक्टूबर 2006। अगला प्रश्न देखिए आठ, राजस्थान में महि जो राजस्थान में बालिकाओं की संख्या में गिरावट रोकने के लिए चलाई जा रही योजना का नाम है।
बालिका घटाव योजना, बालिका विस्तार योजना, कन्या वृद्धि योजना या फिर मुख्यमंत्री बालिका संबल योजना। तो आंसर हो जाएगा इसका मुख्यमंत्री बालिका संबल योजना, यानी कि द इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर नौ, राजस्थान के मुख्यमंत्री ने वर्ष 2009-10 को अपने बजट भाषण में महिला सशक्तिकरण के लिए कितने सूत्री कार्यक्रम की घोषणा की थी? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, कितने सात सूत्री कार्यक्रम की घोषणा की थी, यानी कि अ सात आंसर इसका हो जाएगा। जैसे कार्यक्रम क्या थे, तो कार्यक्रम थे सुरक्षित मातृत्व योजना, कह सकते हैं सुरक्षित मातृत्व, शिशु मृत्यु दर में कमी लाना, जनसंख्या स्थिरीकरण, बाल विवाहों की रोकथाम, लड़कियों को कम से कम कक्षा दस तक ठहराव या उनको कक्षा दस तक पढ़ाना, महिलाओं को सुरक्षा अर्थात सुरक्षित वातावरण प्रदान करना, मुख्य सचिव की अध्यक्षता में सात सूत्री कार्यक्रम की मॉनिटरिंग की गई, यानी कि सात प्रकार की सात सूत्री कार्यक्रम उस समय घोषणा की गई थी। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर दस, वर्ष 2009-10 में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना में सृजित मानव दिवसों में राजस्थानी महिलाओं की भागीदारी का प्रतिशत कितना था? यानी कि क्वेश्चन ये है कि जो 2009-10 है उसमें मनरेगा में राजस्थान की महिलाओं का योगदान कितना प्रतिशत था? साठ प्रतिशत, सड़सठ प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत या निन्यानवे प्रतिशत। तो इसका आंसर हो जाएगा सिक्सटी सेवन प्रतिशत, यानी कि ब इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये राजस्थान की महिलाओं का पूछा गया है। अगर राष्ट्रीय स्तर पर पूछा जाए, यानी राष्ट्रीय स्तर पर महिलाओं का कितना प्रतिशत था, तो वो हो जाएगा अड़तालीस प्रतिशत। अगला देखिए और लास्ट पार्ट है पार्ट दस, उसका पहला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा किस सन में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के लिए दिशा निर्देशों को मंजूरी दी गई? नौ अप्रैल उन्नीस सौ पिचासी, नौ अप्रैल उन्नीस सौ छियासी, दस अप्रैल उन्नीस सौ पिचासी या फिर नौ अप्रैल उन्नीस सौ छियासी। तो इसका आंसर हो जाएगा, आंसर हो जाएगा अ, नौ अप्रैल उन्नीस सौ पिचासी। अगला प्रश्न देखिए, एमआरटीपी कमीशन कब बना? एमआरटीपी कमीशन कब बना? उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ उनसत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर में या उन्नीस सौ चौहत्तर में? तो जो एमआरटीपी कमीशन बना वो बना था उन्नीस सौ उनसत्तर में। आंसर हो जाएगा ब, उन्नीस सौ उनसत्तर। अब एमआरटीपी की फुल फॉर्म क्या है? तो इसकी जो इसका पूरा नाम है वो है एकाधिकार एकाधिकार और प्रतिबंधात्मक प्रतिबंधात्मक व्यापार व्यापार व्यवहार आयोग। ओके, क्या नाम है? एकाधिकार और प्रतिबंधात्मक व्यापार व्यवहार आयोग इसका पूरा नाम है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर तीन, उपभोक्ता संरक्षण संशोधन नियम के तहत एक लाख रुपए तक शिकायत कराने के लिए लगने वाला मूल्य है पचास रुपये, सौ रुपये, एक सौ पचास रुपये या फिर दो सौ रुपये। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा एक लाख रुपए तक की शिकायत दर्ज कराने के लिए सौ रुपये इसका आंसर है, यानी आंसर हो जाएगा ब। अगर एक लाख तक के लिए सौ रुपये है तो एक लाख से पाँच लाख तक के लिए हो जाएगा दो सौ रुपये, पाँच लाख से दस लाख के लिए हो जाएगा चार सौ रुपये, दस से बीस लाख के लिए हो जाएगा पाँच सौ रुपये। ओके, अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर चार, जिला उपभोक्ता फोरम में कितने सदस्य होते हैं? तीन, पाँच, नौ, दस। कितने सदस्य होते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा तीन सदस्य होते हैं। आंसर है अ तीन। इसमें क्या होता है, एक अध्यक्ष होता है और दो सदस्य होते हैं। अब जो दो सदस्य हैं उसमें एक महिला का होना क्या है, अनिवार्य है। ओके, अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर पाँच, जिला न्यायालय कितने रुपए तक की राशि के मामले सुन सकते हैं? दस लाख, बीस लाख, तीस लाख या फिर पचास लाख। तो इसका आंसर हो जाएगा ब, बीस लाख तक की राशि के मामले सुन सकते हैं कौन? जिला न्यायालय। अगला प्रश्न देखिए, राष्ट्रीय आयोग में कितने सदस्य होते हैं? तीन, पाँच, चार, नौ। तो जो राष्ट्रीय आयोग में कुल सदस्य होते हैं वो होते हैं पाँच, यानी आंसर हो जाएगा ब। इसमें भी वही है कि एक रहेगा अध्यक्ष और जो बाकी बचे चार वो रहेंगे सदस्य, जिसमें से एक महिला का होना क्या है, अनिवार्य होता है। अब ये है कि जो राष्ट्रीय आयोग का अध्यक्ष होता है वो कौन होता है? तो वो होता है सर्वोच्च न्यायालय का जो सेवानिवृत्त न्यायाधीश होता है वही इसका अध्यक्ष होता है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर सात, राष्ट्रीय आयोग के निर्णय, राष्ट्रीय आयोग के निर्णय से असंतुष्टि की स्थिति में कितने दिन में अपील की जा सकती है? तीस दिन, नब्बे दिन, साठ दिन या फिर पंद्रह दिन। तो इसका आंसर हो जाएगा तीस दिन। अ इसका आंसर है तीस दिन। अगला प्रश्न देखिए और लास्ट प्रश्न है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? उन्नीस सौ पिचासी, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ सत्तासी या उन्नीस सौ अट्ठासी। तो इसका आंसर हो जाएगा ब उन्नीस सौ को उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था। ओके, तो ये टोटल थे लगभग 40 से 42 प्रश्न, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इन्हें करिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने सही होते हैं। और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें। धन्यवाद।